दोस्तों नमस्कार, मैं मोहन थवाईत M take channel में आपका स्वागत करता हूं। जब कोई दुकान नया खुलता है तो लोगों के आकर्षण का केंद्र होता है। जब लोगों को पता चलता है तो कम से कम एक बार बहुत से लोग उस शॉप में ज़रूर जाते हैं। और दोस्तों, अगर आपका व्यापार प्रभावित हो रहा है तो शायद आपको समय के साथ कुछ बदलाव करना पड़ सकता है अपने नियम में। दोस्तों, मैं जो तरीका बतलाने जा रहा हूँ, पहले अच्छी तरह से समझ लें, उचित लगे तो पेन पेपर लेकर नोट करें कितना फ़ायदा किस तरह से इन नियमों से आपको हो सकता है। फिर आपको लगता है ये टिप्स आपके व्यवसाय के लिए फ़ायदेमंद है तो अपने बिजनेस में अप्लाई कीजिएगा। आज मैं आपको पंद्रह टिप्स बतलाने जा रहा हूँ। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आप पूरा समझ सकें। आइए जानते हैं कि कैसे अपने व्यवसाय को कंपटीशन करने के लिए तैयार करें या नए और पुराने कस्टमर को अपने शॉप की ओर आकर्षित कर सकें, अपने शॉप की बिक्री को कैसे बढ़ाएं।
बिजनेस के अंदर की बात M take channel के साथ सब्सक्राइब कीजिए M Take Channel को और दबा दें नोटिफिकेशन घंटी को मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो के लिए।
मेरा सबसे पहला टिप्स है, आपके सामने एक लाइन है, उस लाइन से आपको बड़ा लाइन खींचना होगा तभी वो लाइन छोटा नजर आएगा। अगर आपके सामने किसी ने शॉप खोल दिया हो तो वैरायटी को उसके बराबर या उससे ज़्यादा बढ़ाना होगा। अगर संभव हो तो दुकान को नया लुक देना सबसे बेहतर है ताकि नए कस्टमर को अट्रैक्ट किया जा सके। ये थोड़ा मुश्किल काम और पूंजी या लागत लगने वाला काम है, लेकिन छोटी लाइन को बड़ा करने से सेल कम होने के बजाय बढ़ने लगता है। दूसरा पॉइंट, ज़्यादा मात्रा में सामान खरीदने से कुछ कीमत कम मिलना स्वाभाविक होता है, जिससे सस्ते में कुछ बेसिक और फास्ट आइटम सेल करके ग्राहक को अट्रैक्ट किया जा सकता है। तीसरा, दुकान के बोर्ड की संख्या जो आपने लगाया है ऊपर अपने दुकान पर, उसे कम से कम तीन कीजिए। एक दुकान के ऊपर, बाकी दो बोर्ड आपके गली जहां से बाएं और दाएं की तरफ स्टार्ट होता है वहां जरूर टांगे दोनों छोर पर। नए लोगों को जानकारी के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए और उन्हें संकेत देने के लिए कि आपका दुकान कहां पर और किस चीज़ का है, इससे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। और दोस्तों, आपके बोर्ड पर एक अट्रैक्टिव लाइन जरूर लिखें। कैसे, इस पर भी मेरा एक वीडियो है, इसे देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि एक अट्रैक्टिव लाइन कैसा होना चाहिए। आप मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। नंबर चार, अगर आपका मार्जिन बेस्ड बिजनेस है, जैसे कपड़े का बिजनेस, हार्डवेयर, ज्वेलरी या इसी तरह का कोई बिजनेस है, तो आप अगली खरीदारी में छूट का कूपन स्कीम चला सकते हैं या लकी ड्रा स्कीम भी चला सकते हैं, जिससे ग्राहक आकर्षित होंगे।
पांचवा, अपने कॉम्पिटिटर से पहले अपना शॉप खोलें और संभव हो सके तो अपने कॉम्पिटिटर के बाद में शॉप क्लोज करें, क्योंकि हमेशा कुछ लोग शॉपिंग जल्दी करना चाहते हैं और कुछ लोग शॉप में खाली टाइम पर आना पसंद करते हैं जब वो अपनी ड्यूटी पूरा कर लें या अपना काम ख़त्म कर लें। छठवां पॉइंट, ग्राहक जो आते हैं उन्हें हर हाल में संतुष्ट करने की कोशिश करना चाहिए। जिन लोगों को रेट में शिकायत हो उन्हें ही खरीदी के बाउंड्री लाइन तक संतुष्ट करना चाहिए। सस्ता भी प्रोडक्ट को देने की कोशिश नहीं करना चाहिए। कभी-कभी ज़रूरत पड़े तो किसी-किसी असंतुष्ट ग्राहक को रेट टू रेट सामान देना चाहिए, वरना आपके पास मार्जिन भी नहीं बच पाएगा। अपने व्यवसाय के वस्तुओं की खरीदारी वाले बिल को फिर से स्टडी करना और नया बिक्री रेट तय करना। फिर कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो बहुत ही कम लोग रखते हों आपके आसपास में, उनमें मार्जिन थोड़ा बढ़ाना तथा बहुत ही फेमस और फास्ट बिकने वाले कुछ वस्तुओं में मार्जिन को थोड़ा कम कर देना ताकि अट्रैक्शन बना रहे, मार्जिन का संतुलन बना रहे। और दोस्तों, अभी कुछ ही दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि तिरानवे में प्रोडक्ट खरीद कर बेचा नब्बे में और कमाया छः रुपये कैसे। अगर आप चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो इससे आपको बेसिक आइडिया लग जाएगा। मेरा सातवां पॉइंट है, नया शॉप का मतलब होता है सब कुछ नया, फर्नीचर नया, प्रोडक्ट नया, शोकेस नया, व्यापारी भी नया। तो इसके लिए आप ये काम करें, सबसे पहले अपने शॉप के काउंटर, रेक या अलमारी, फर्नीचर आदि में चमक लाने की कोशिश करें जो लोगों को अट्रैक्ट करता है, क्योंकि दुनिया सुंदरता और आकर्षण के पीछे भागता है। दूसरी बात, अगर आपको पता चल जाए कि आपके सामने वाला कस्टमर आपके कंपटीटर से खरीदारी करता है तो अपने आप पर कंट्रोल रखें। बातचीत व्यवहार में जलन की भावना ना होने दें, क्योंकि अक्सर ऐसे दुकानदारों में देखा जाता है जिससे ग्राहक के प्रति व्यवहार बदल जाता है, जिससे उस ग्राहक के मन में गलत प्रभाव पड़ता है और भविष्य में खरीदारी के लिए वो किसी और शॉप में जाना पसंद करता है। अपने अच्छे ग्राहकों को कॉल करके या मैसेज देकर उन्हें बुलाएं और उनसे अपने शॉप में ना आने का कारण पूछें। ऐसी क्या बात है जिसकी वजह से वो किसी और शॉप से खरीदारी करना पसंद करते हैं। उनकी आपत्ति दो चार प्रोडक्ट के रेट का हो सकता है या छोटी-छोटी बातों का हो सकता है। ऐसे में संभव हो तो उनकी बात मान लीजिए और ये कह सकते हैं कि चलिए आप हमारे अच्छे ग्राहक में से एक हैं, इसलिए मैं आपकी बात मान लेता हूं और आशा करता हूं कि आप पहले की तरह हमारे बिजनेस से जुड़े रहेंगे या पहले की तरह हमसे आपका खरीदारी जारी रहेगा। और हो सके तो उनके साथ एक चाय ज़रूर पी लीजिए, इससे अपने पुराने कस्टमर के वापसी का चांस बन जाता है। और अपने कंपटीटर की तारीफ ज़रूर करें, उसकी बुराई न करें जहां से वो ग्राहक आपका सामान खरीदारी करता है, क्योंकि इससे आपका ही इमेज गिरता है ग्राहक के सामने। मेरा आठवां पॉइंट है दोस्तों, स्टिकर का इस्तेमाल करना। अपने बिजनेस के क्षेत्र में अपने व्यापार की पहचान बनाने के लिए, एक माहौल तैयार करने के लिए या लोगों के दिमाग में अपने व्यवसाय की जानकारी को जिंदा रखने के लिए स्टिकर या पंपलेट जरूर लगवाएं।
इस विषय पर भी मैंने पहले कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था, अगर आप चाहें तो उसे देखकर अच्छी तरह समझ सकते हैं। मेरा नौवां पॉइंट है, हो सके तो रेडियो और टीवी के लोकल चैनल पर विज्ञापन करवाएं या एड लगवाएं कुछ दिन। इससे भी बिजनेस में फ़र्क पड़ता है, क्योंकि लोगों की याद में बस जाता है एक बिजनेस की पहचान और किसी वस्तु की आवश्यकता पड़ने पर उसे आपके बिजनेस का स्वरूप पहले नजर आता है। मेरा दसवां पॉइंट है दोस्तों, गूगल में भी अपने बिजनेस, बिजनेस के सिस्टम और, और प्रोडक्ट का ऐड कर सकते हैं ताकि सर्च करने वाले आप तक आसानी से पहुंच सकें। नंबर ग्यारह, वक्त निकालकर खुद को चेक करें कि मेरे किस स्वभाव या गलती की वजह से रेगुलर और परिचित ग्राहक दूसरे शॉप में जाते हैं, कौन सा सामान की बिक्री फास्ट है या किसका स्लो है, पिछली खरीदारी में क्या सामान महंगा खरीदी हुआ था, उसे कहां से कम प्राइस में खरीदना संभव है, कौन सा माल जाम हो रहा है, उसे कैसे बिक्री करें। इसके अलावा खाता को हमेशा चेक करना चाहिए कि किन ग्राहकों के पास पैसा जाम है और उन्हें कॉल करना चाहिए ताकि वो पैसे आपके रिटर्न आ सके और वो ग्राहक आपसे खरीदारी को पुनः आ सके। आदि कार्य को बेहतर मेंटेन करने के लिए वक्त निकालकर खुद को चेक करना बहुत ज़रूरी है। मेरा बारहवां पॉइंट है दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि लोग सवाल पूछते हैं कि कुछ नया आइटम आया है क्या, तो ऐसे लोगों का एक लिस्ट तैयार करें, अपने व्हाट्सएप से जोड़ें, फेसबुक से जोड़ें और इसके द्वारा उन लोगों को नए नए प्रोडक्ट की जानकारी मैसेज के जरिए पहुंचाते रहे। बहुत लोगों को देखने के बाद भी यह एहसास होता है कि उन्हें कुछ और चीज़ों की ज़रूरत होता है, कुछ और चीज़ें भी उन्हें चाहिए और उन्हें अपने vyapar और प्रोडक्ट की जानकारी देना। जब भी ग्राहक सामान खरीदते हैं, आपके पास भीड़ कम है तो ग्राहकों को उनके रुचि के अनुसार दो चार प्रोडक्ट एक्स्ट्रा ज़रूर दिखाएं। बहुत से लोग फोटो या इमेज देखकर नया प्रोडक्ट खरीदने को तैयार हो जाते हैं। तेरहवां पॉइंट दोस्तों, अगर आपका होलसेल बिजनेस है या आसपास कुछ दूरी के छोटे-छोटे दुकानदार आपके ग्राहक हैं तो आप अपने कस्टमर से उनके आसपास के दुकानदारों का नाम और फ़ोन नंबर हासिल कर उन्हें फ़ोन कर सकते हैं और अपने शॉप में खरीदारी के लिए बुला सकते हैं, उन्हें जानकारी दे सकते हैं। इस तरह नए कस्टमर आपके शॉप में बढ़ सकते हैं। मेरा चौदहवां पॉइंट है दोस्तों, विजिटिंग कार्ड का इस्तेमाल करना। जब भी आप कहीं आते जाते हैं और अगर आपने विजिटिंग कार्ड बनवाया है तो अपने बिजनेस के एरिया के नए लोगों से मुलाकात जब आपका होता है तो अपना विजिटिंग कार्ड उन्हें ज़रूर दें और दो लाइन में अपने शॉप के बारे में उन्हें ज़रूर बताएं। इससे नए ग्राहक बनते हैं बिजनेस में। मेरा पंद्रहवां पॉइंट है दोस्तों, आप चाहें तो अपने व्यवसाय को ऑनलाइन मार्केट से जोड़ सकते हैं, जैसे eBay dot com, Amazon, Flipkart. इससे आपका बिजनेस छोटे एरिया में सीमित न होकर पूरे दुनिया के मार्केट में फैल सकता है। आपका प्रोडक्ट आप सेल कर पाएंगे, वहां आपको अच्छा मार्जिन मिल सकता है।
दोस्तों, अगर इन तरीकों का आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका बिजनेस कंपटीशन से प्रभावित नहीं होगा, बल्कि ग्राहकों की संख्या में वृद्धि होगी और आपका इनकम भी बढ़ जाएगा। और दोस्तों, सिर्फ सुनने और पढ़ने से कुछ नहीं होगा, अगर कुछ बेहतर होगा तो वो सिर्फ करने से ही होगा। मैंने आपको कुछ विचार से अवगत कराया है। आपके बिजनेस को कंपटीशन में खड़े करने की बारी अब आपका है। और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर जरूर करें, क्योंकि हो सकता है वो भी आपको कोई ऐसा वीडियो शेयर कर दे जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो या जिसकी आपको तलाश हो। वीडियो को वॉच करने के लिए धन्यवाद। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।